दोस्तो ए चीज जो आप देख रहे हो ना एक हिस्टन का मंदिर है पत्तर का बना पुराना हाई दोस्तो आप देख सकते हो मेरी पीछे का नजारा और कोमेंट करके बताना दोस्तो आभी मैं हूँ काँ हाई एबरिवन स्वागत है अब लोगों का और एक नया ब्लोग वीडियो में तो दोस्तो आज मैं जा रहा हूँ गौंगरमपु टाउन में घुमने के लिए और ब्लोग वीडियो बनानी के लिए मैं जा रहा हूँ गौंगरमपु टाउन में और गौंगरंपूर टाउन का जो पार्क है उस पे भी एक अलग सा मैं वीडियो बनाऊंगा तो वीडियो पे लास्तक बने रहना तो दोस्तो वीडियो बनाने में बहुत मेनद लग रहा है तो वीडियो पे लाइक करना चैनल को सस्काइब करना और वीडियो पे लास तक बने रहना तो दोस्तो आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं हाई दोस्तों अभी मैं हूँ फुलवाड़ी और फुलवाड़ी से मैं गौंगारंपूर के तरब जा रहा हूँ पीछे का नजारा आप देख सकते हो मेरा और वीडियो को लास्ट तक इंजोई कीजिए अभी दोस्तों हम लोगों को लेना है फैटोल कि बाइक के अंदर खतम हो चुका है तो भर लेते हैं दोस्तों फैटोल अभी बाइक के अंदर कि अंदर कि अंदर कि अंदर कि अंदर का सेगंड बड़ा हस्पाटल है और कल्ड यह हस्पाटल छोड के मैं जा रहा हूं अभी वंगरंपूर टाउन के तरब हाई दोस्तों आप देख सकते हो मेरी पीछे का नजारा और कॉमेंट करके बताना दोस्तों आभी मैं हूं कहां तो आभी मैं हूं दोस्तों बंगरंपूर इस्टेडियम के पास तो यहां से मैं गुजर रहा था तो मैंने सोचे क्यों ना एक वीडियो बना ले जाए यहां का वीडियो आप इंजोई कीजिए सबी जुबा हैं हम हैं हजारों में अब की कमे जरा है हर चीज खास है अब है जो है वह समा है तुम रह सकी तो रबा है अब है जो है वह समा है तुम रह सके अभी दोस्तों मैं यहां से निकल रहा था तो एक इसकूल देखा मैंने देखने में बहुत अच्छा लग रहा है इसकूल अब देख सकते हो कि अब लोगों को दिखानी के लिए मैं जा रहा था तो तो अभी दोस्तों मैं आप लोगों को एक चीज दिखाऊंगा रोट की बगल में ही है और देख सकते हो अब अब को बाद में पता चलेगा ध्यान से देखना इस चीज को उसके बाद बाद में आप लोगों को पता चलेगा पहले नहीं पता चलेगा तो ब्लोग को इंजोई कीजिए सेहनी हमें सजा है हम हैं बजारों के सबकी नजर यहां है हर चीज राज है अब है जो है वसमा है हाई दोस्तो अभी मैं हूँ फिलाल राजीप पूर और इसके अंदर जो इसकूल है इसके अंदर बहुत भयंकर चीज देखने के लिए मिलेगा आप लोगों को तो वीडियो को लास्ता चुरूर देखना तो चलिए दोस्तो अंदर चलते हैं तुमे रह सकी तो रबा है अब है जो है वो समा है तुमे रह सके ऐसी जीत अब चाहे जिन्दगी ऐसी जीत अब चाहे जिन्दगी है दोस्तो अभी जो चीज आप देख रहे हो ना इसकी बारे में मुझे इतना जनकारी नहीं है इसलिए अब लोगों को मैं शियन नहीं कर पा रहा हूं अब लोगों को जनकारी है तो समझ लेना मैं पहली बर देख रहा हूं यह चीज और जो अभी जो वीडियो आप देख रहे हो ना इस तरह मैं कभी नहीं आया था देखने में दोस्तों बहुत मजा आ रहा है और अभी मैं जा रहा हूं इस तरह सीधा और यहां पर भेंगोली से लिका है और पढ़ने का भी इतना टाइम नहीं है मेरा पास क्यूंकि मुझे भी दूसरा वीडियो बनाना है देख सकते हो पर्क जैसा ही है लेकिन यहां पर बहुत कुस है देखने का अब इस तरह एक खिस्टन का भी स्कूल है जो पड़ाई करता है यहां पर अब ही दोस्तों मैं पाइपास होके जा रहा हूं पारिक के तरफ मतलब कल्डी की पर्ग में अभी मैं जा रहा हूं वीडियो बनाने के लिए अब देख सकते हो यहां को नजा रहा है भाई डियर चंज कर ले यार कर ले तेरे जाए चूतिया मैंने कभी नहीं देखा मेरे लाइम में तो फाइनली दोस्तों मैं आ चुका हूं कल्डी की पर्ग के तरह आप देख रही है और आगे देख सकते हो गेट है तो बने रहे न ट्रेन देख सकते हो यह भारत का सबसे बड़ा बुलेट ट्रेन है और इतना तेज भागता है न काए बता हूं अब लोगों को मैं आके खुद देख ले ना पर्क के अंदर कितना स्पीड से भागता है यह बुलेट ट्रेन दोस्तों वीडियो अब लोगों को अच्चा लोगों को मेरी चैनल में आप लोगों को मिल जाएगा